लॉरेंस की एक हिटलिस्ट की लगातार चर्चा हो रही है और उसमें मुनव्वर फारूकी का नाम ऊपर बताया जा रहा है। दरअसल मुंबई की क्राइम ब्रांच को भी इसकी खबर लग चुकी कि लॉरेंस के निशाने पर एक बड़ा कॉमेडियन है। खबरों के माने तो ये कॉमेडियन मुनव्वर फारूकी हो सकते हैं।
लेकिन मैंने ऐसा कभी नहीं सोचा मेरे साथ ऐसा होगा।
आजकल जिस शख्स के सबसे ज़्यादा चर्चे हैं उस बंदे का नाम है Lawrence Bishnoi.
मैं पन्नू से सिर्फ ये कह रहा हूं कि किसी दिन ना Lawrence Bishnoi के काम पे तुम सिरे मत ले लेना। मैं तुम्हें बता रहा हूं पन्नू, उसके जो 700 बंदे हैं ना, उसमें से कुछ अमेरिका में भी होंगे भाई। I wish you all the best and I wish you a safe and healthy life. Gurpatwant Singh Pannun, खुश रहो, आबाद रहो। अमेरिका नहीं तो इस्लामाबाद रहो।
और Lawrence Bishnoi से जुड़ी एक से एक नई नई अपडेट डेली आई जा रही है, डेली आई जा रही है।
बहुत बड़ी खबर मैं आपके सामने लेके आ रहा हूं। बहुत से लोग इस चीज से शायद वाकिफ नहीं होंगे कि सलमान खान की तरफ से ऑफर की गई है पैसों की, और सिर्फ कोई एक करोड़, दो करोड़, तीन करोड़, चार करोड़ नहीं, ब्लैंक चेक की ऑफर की गई है Lawrence Bishnoi को कि Lawrence Bishnoi ब्लैंक चेक ले या उनकी फैमिली ब्लैंक चेक ले और मेरी जान छोड़ दे, किसी तरीके से इस केस से पीछे हट जाए।
मुनव्वर फारूकी की आपने इंट्रो में खबर देखी, ये आज की खबर है, कोई पुरानी खबर नहीं है। और ये तय पाया गया है कि उसकी हिट लिस्ट के अंदर मुनव्वर फारूकी का नाम है। और दूसरा सबसे बड़ा ब्लंडर करनी सेना वालों ने कर दिया। कहता ना कि हिंदू हिंदू की टांग खींचता है, वो वाली बात हो रही है भैया।
जो पुलिसकर्मी Lawrence Bishnoi का एनकाउंटर करेगा उस पुलिसकर्मी को एक करोड़ ग्यारह लाख ग्यारह हजार एक सौ ग्यारह रुपए का पुरस्कार करणी सेना द्वारा प्रदान किया जाएगा।
तीसरी और इम्पोर्टेंट खबर, सलमान खान की फैमिली ने पैसों का ऑफर किया है भाई साहब। तो इन्हीं तीन सवालों के जवाब हमें देगी नाजिया इलाही खान।
ठीक है जी।
थोड़ा डिटेल में बताऊंगी फिर से, क्योंकि इतिहास के पन्ने फिर से खोलूंगी और फिर से लोगों को बताऊंगी कि कौन सही है और कौन गलत है।
ठीक है।
भारत में फिल्म, फिल्मी नगरी के खान और कांग्रेस के लीडरान, उनकी जो ना सुने, उनकी जो ना माने, उनके इशारे पे जो ना चले, पहले चमकाते हैं, फिर डराते हैं, फिर कुछ को मरवाते और कटवाते हैं, तब फिर अगर सामने वाला तब भी ना डरे, तब भी ना चमके, तब पैसे का लालच देते हैं जो सलमान खान ने किया, तब भी ना माने, फिर जिहाद और आतंकी का खेल शुरू करते हैं। पर ये तो नया भारत है, डिजिटल भारत है, ये तो मोदी का भारत है, ये तो सनातन धर्म का हिंदू राष्ट्र है। हमारे भारत देश में जो पुत्र होते हैं ना सनातन धर्म में, वो पुत्र जो होते हैं वो शेर होते हैं, और जो पुत्री होती है वो शेरा वाली होती है। तो मुझे ऐसा लगता है कि जैसे भारत के हिंदुओं ने कांग्रेस मुक्त भारत का एक शपथ लिया है, उसी तरीके से इसी भारत के योद्धाओं ने और इसी भारत के नौजवानों ने, पुत्र और पुत्रियों ने बॉलीवुड से खान को मिटा देने का भी शपथ ले लिया है। अब बात आती है कि वाकई में Lawrence Bishnoi को और उसकी फैमिली को सलमान खान की तरफ से ऑफर आया है कि जान बख्श दो, जितने पैसे लेने हैं ले लो, पर जान बख्श दो। अब तो मुझे ये, ये नहीं समझ में आ रहा है कि सलमान खान के अब्बा जान सलीम खान जो इतनी सफाई और दुहाई दे रहे थे वो तो सब मिट्टी में मिल गया, मतलब झुट्टा झुट्टी बातें कर रहे थे क्या? Lawrence Bishnoi के कजन ब्रदर ने ये बात कहा है, रमेश बिश्नोई ने। ये सलमान खान क्या समझते हैं कि वो पैसे से लॉरेन को खरीद लेंगे या लॉरेन के परिवार को खरीद लेंगे? बिश्नोई समाज आज का नहीं है, 1730 से पहले का है। बिश्नोई समाज आज से सनातन धर्म को नहीं मान रहा है, 1730 से पहले से मान रहा है। बिश्नोई समाज कोई पहली बार काले हिरन की को पूजनीय नहीं मानता है, 1730 से पहले से मानता है। आप किसी के भगवान को काट करके मार करके चखने में शराब के साथ खा जाएंगे और आप पैसे से किसी के किसी के आस्था को और विश्वास को खरीद लेंगे? बिल्कुल नहीं। अब इस पर बिश्नोई परिवार ने और बिश्नोई समाज ने सलमान खान को जो जवाब दिया है वो ये कहा है कि बिश्नोई Lawrence Bishnoi का परिवार एनुअली Lawrence Bishnoi पर 40 से 50 लाख रुपए खर्च करता है, क्योंकि Lawrence Bishnoi किसी छोटे घर से नहीं आता है। Lawrence Bishnoi एक इतने बड़े परिवार से आता है जिसके पिता की एकड़ एकड़ जमीन है और जिसके ऊपर Lawrence Bishnoi के ऊपर पूरा बिश्नोई समाज मर मिटने के लिए तन मन धन से तैयार है। और अभी जो आलम है उसमें तो अगर Lawrence Bishnoi एक सिर्फ पुकार दे तो शायद इस देश के लाखों करोड़ों अरबों लोग उसके उसको आर्थिक मदद करने के लिए खड़े हो जाएंगे, खड़े हो जाएंगे। तो सलमान खान
यही यहीं पे देखने वालों से मैं ये जानना चाहूंगा कि Lawrence Bishnoi के हवाले से डेफिनेटली ओपिनियन तो comment बॉक्स में सामने आ जाती है, लेकिन जो नाज़िया इलाही खान ने बात की है कि भाई अगर अभी Lawrence Bishnoi एक आवाज दे तो लाखों करोड़ों जो हिंदुस्तानी हैं, जिसमें हिंदू भी हैं मुस्लिम भी हैं, जितने भी लोग हैं, वो Lawrence Bishnoi की सपोर्ट में खड़े होंगे। क्या आप इसके इससे एग्री करते हैं? comment बॉक्स में बताइएगा। जी नाजिया जी।
नहीं, मुस्लिम तो अग्री नहीं करेंगे। हाँ, मुस्लिम याकूब मेमन के लिए खड़े होते हैं, मुस्लिम अफजल गुरु के लिए खड़े होते हैं, मुस्लिम दाऊद इब्राहिम के लिए खड़े होते हैं। मुसलमान तो बेचारे मेरी शाहबानो और सायरा बानो के लिए नहीं खड़े हुए, जो सर्वोच्च न्यायपालिका गई थी तीन तलाक बैन करवाने के लिए। मुसलमान तो कभी बेटियों के, मुसलमान बेटियों के पक्ष में नहीं खड़े हुए। आप देखिए ना, इसी महीने में, इसी महीने में मोहम्मद खैबर ने एक 12 साल की बच्ची का मदरसे के अंदर रेप किया। इसी इसी 2024 में इमाम इरफान ने उत्तर प्रदेश में मदरसे के अंदर, मस्जिद के अंदर 10 साल की बच्ची का बलात्कार किया, तो क्या मुसलमान मुसलमान बेटी के पक्ष में खड़े हो गए? बिल्कुल नहीं खड़े हुए, हरगिज नहीं खड़े हुए। अब आती है बात कि ये जो एक प्रोपेगेंडा है कि Lawrence Bishnoi गैंगस्टर है, Lawrence Bishnoi गैंगस्टर है, कुछ लोग तो उसको मुसलमान, एक मुसलमानों की टीम है जिसने अब स्प्रेड करना शुरू किया है पाकिस्तान की आवाज में आवाज मिला करके कि वो तो जिहादी है। अरे जिहाद जो है वो उर्दू वर्ड है, Lawrence Bishnoi जिहादी हो ही नहीं सकता। Lawrence Bishnoi ने कभी मासूमों की जान नहीं ली है, Lawrence Bishnoi ने किसी से तोलाबाजी नहीं की है, Lawrence Bishnoi ने शराब के अड्डे नहीं चलाए हैं, Lawrence Bishnoi ने बलात्कार नहीं किया और करवाया है, Lawrence Bishnoi ने किसी मासूम के ऊपर अपने अपनी करोड़ों की गाड़ी से कुचला नहीं है, किसी हिंदुओं को मारा नहीं है, किसी मुसलमान की आस्था को और मजहब को ठेस नहीं पहुंचाया है। अब जो लोग उसको गैंगस्टर बोल बोल करके उसका उसको एक डिफेम कर रहे हैं, Lawrence Bishnoi <clears throat> के ऊपर <clears throat> टोटल 36 केसेस है टोटल, जिसमें से 21 केसेस के ऊपर हेयरिंग चल रही है और 9 केसेस में वो बरी हो चुका है, बरी हो चुका है। तो बाकी के जो केसेस बचे हुए हैं, क्या पता वो उसमें भी बरी हो जाए, क्या पता हेयरिंग और ट्रायल के वक्त में ये पता चल जाए कि वो उसमें भी उसमें भी उसका कोई हाथ नहीं था, उसने ऐसा कुछ भी नहीं किया है। लेकिन सलमान खान की गाड़ी से रोड पर सोने वाले गरीब मजबूर तो कुचले गए थे, मारे गए थे। सलमान खान ने तो मारा था अपनी महंगी, अपनी बहुत महंगी गाड़ी से गरीबों के कलेजे को कुचला था, और क्योंकि वो हिंदू थे इसलिए गाड़ी और तेज चलाई गई थी। सलमान खान तो लौंडिया बाज है, सलमान खान तो छोकरी बाज है। सलमान खान ने तो काले हिरन बिश्नोई समाज के भगवान को काट करके दारू और शराब के साथ चखने में खाया था। इसमें तो कोई कोई इफ और बट है ही नहीं है।
नाज़िया जी, एक खबर ये भी सामने आ रही है, मतलब जो लेटेस्ट डेवलपमेंट है उसके ऊपर हम कोशिश करते हैं कि भाई नई से नई जो खबर है उसके ऊपर बात की जाए। खबर ये भी आ रही है कि एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसके प्रेसिडेंट की तरफ से बाकायदा तौर पे ये अनाउंसमेंट की गई है कि जो भी इनकाउंटर करेगा, जाहिर बात है पुलिस की हिरासत में है Lawrence Bishnoi, तो जो इनकाउंटर करेगा उसे एक करोड़ ग्यारह लाख ग्यारह हजार ग्यारह सौ ग्यारह रुपए इनाम के तौर पे दिए जाएंगे। इसके ऊपर क्या कहना चाहेंगे आप? करनी सेना के नाम से ये तंजीम है, ऑर्गेनाइजेशन है।
आप क्षत्रिय करनी सेना के बारे में बात कर रहे हैं जिसका चीफ है राज शेखावत। इसने कहा है एक करोड़ ग्यारह लाख ग्यारह हजार एक सौ एक रुपया दिया जाएगा जो पुलिस भी Lawrence Bishnoi का एनकाउंटर करेगा।
हम्म, जी।
अब आप मुझे एक बात बताएं कि एक व्यक्ति 2015 से जेल के अंदर है और चुपचाप खामोशी से वो अपनी सजा खट रहा है।
ठीक है।
Lawrence Bishnoi के लिए जेलर ने स्टेटमेंट दिया है कि वो बहुत शांति से अंदर रहता है, किसी से बातचीत नहीं करता है, किसी को छेड़छाड़ नहीं करता है और पूरे प्रोटेक्शन के साथ पुलिस को बिल्कुल कोऑपरेट करते हुए वो जब उसको कोर्ट बुलाता है वो जाता है और वो आता है। अंदर में जेल की कस्टडी के अंदर में, जुडिशियल कस्टडी में वो किसी के ऊपर ऊंची आवाज से बात भी नहीं करता है। अब आप मुझे बताइए कि जिस पुलिस को ये उकसाया जा रहा है और जो कश्तरिया करनी सेना के चीफ राज शेखावत उस्का रहे हैं, क्या ये गैंगस्टर का काम नहीं है? क्या ये गुंडाइज्म का काम नहीं है? क्या ये जिहादी और आतंकी का काम नहीं है?
हाँ।
ये भी तो है। अब बात आती है कि ये वही करनी सेना के चीफ हैं जो 2024 में भारतीय जनता पार्टी ऑफिस के बाहर में बैठ गए थे और कह रहे थे कि भारतीय जनता पार्टी को वोट मत दो। क्यों? भारतीय जनता पार्टी ने उसके पिछाड़ में उंगली काट, चोटी काटी है क्या? भारतीय जनता पार्टी को वोट ना दो, ये All India Muslim Personal Law Board बोलता है। भारतीय जनता पार्टी को वोट मत दो, ये जमायतुल उलमाए हिंद बोलता है, ये असदुद्दीन ओवैसी बोलता है, ये पाकिस्तान बोलता है, ये हाफिज सईद बोलता है, ये दाऊद इब्राहिम बोलता है, ये शहबाज शरीफ बोलता है, ये जैश मोहम्मद बोलता है। और फिर साथ में कश्तरिया करनी सेना के चीफ राज शेखावत भी सेम पाकिस्तानी जुबान बोलते हैं, जैश मोहम्मद और लश्कर तैयबा वाला जुबान बोलते हैं। क्या बात है, इसमें तो इन्वेस्टिगेशन करने की जरूरत है। अब बात आती है कि ये सारे लोग, ये सारे लोग आदरणीय प्रधानमंत्री की योजना का लाभ उठाते हैं, इंक्लूडिंग मुसलमान। आदरणीय प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना निकालते हैं, इनके बहू बेटियां उठाती हैं। आदरणीय प्रधानमंत्री बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना निकालते हैं, इनकी बहू बेटियां लाभ उठाती हैं। तो हर चीज का लाभ उठाते हुए भी आदरणीय प्रधानमंत्री को भी कोसना है, सनातन धर्म को भी कोसना है, देवी देवताओं को भी मलाइन करना है, बहू बेटियों का रेप होगा किसी भी धर्म की तो उसमें भी बलात्कारी का समर्थन करना है, अफजल गुरु आएगा पार्लियामेंट पर अटैक करेगा तो अफजल गुरु का समर्थन करना है, अजमल कसब आएगा और और लाखों हिंदुओं को मार देगा तो अजमल कसब का समर्थन करना है, नासिर खान रेप करेगा क्रिश्चियन का, एक एनआरआई का, तो नासिर खान का समर्थन करना है, मोहम्मद रिजवान इमाम रेप करेगा तो तो विक्टिम का समर्थन नहीं करके बलात्कारी इमाम रिजवान का समर्थन करना है, पाकिस्तान से गजवाए हिंद होगा तो देवबंद भी बोलेगा गजवाए हिंद भारत में बैठ करके। बात क्या है, बात क्या है? ये भारत है, ये संवैधानिक देश है। और 42 घंटे में क्षत्रिय करनी सेना के चीफ राज शेखावत को अरेस्ट करना चाहिए, अरेस्ट करना चाहिए इमीडिएट। ये तो सबसे बड़ा जिहादी मेरे को लग रहा है।
खैर पूरा वीडियो आपने देख लिया। वीडियो देखने के बाद में आपकी क्या राय है, comment सेक्शन आपका, आप भी अपनी राय रख सकते हैं। आप लोग अपना ख्याल रखें। आपका भाई आपके लिए पाकिस्तान से रिलेटेड वीडियो लाता रहता है। जय हिंद, वंदे मातरम, जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम।